नमस्कार, मेरा नाम है दर्पण श्रीवास्तव और आप मेरे साथ जुड़ चुके हैं आपके अपने चैनल filmi filmonia पर। सबसे पहले यही कहूँगा कि आप अपने घरों पर रहें, इस वक्त हालात सही नहीं हैं और ये जो वायरस फैला हुआ है बहुत ही तेज़ी से अपने पैर पसार रहा है पूरे देश में। तो इस वक्त हमें सरकार की, हमें अपने जो आला अफसर हैं उनकी बातें माननी है। आप घरों पे रहें और सेफ रहें, बस यही मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है और यही मैं दुआ भी करता हूँ कि आप जहाँ पे भी हैं, जैसे भी हैं, खुश रहें और तंदुरुस्त रहें। चलिए, आज जो मैं बातें करने जा रहा हूँ, हो सकता है मेरी बातों से बहुत सारे लोग सहमत ना हों, लेकिन मेरा, मेरे दिल ने चाहा कि मैं आपसे वो बातें शेयर करूँ, तो, तो आज मैं आपके सामने सारी बातें रख रहा हूँ। कोई शहर, कोई कस्बा, कोई छोटा सा गांव जहाँ पे एक, एक बच्चा पैदा होता है, किसान के घर में एक बच्चा पैदा होता है और अब वो किसान हो या उस शहर में वो जो उसके माँ बाप हों, किसी सरकारी नौकरी में हों, इलेक्ट्रिशियन का बेटा हो या, या किसी प्लम्बर का बेटा हो या किसी मतलब कोई भी काम करने वाला इंसान जिसके घर में एक बच्चा पैदा हुआ, माँ बाप ने उसे बड़े नाजों से पाला, उसको उसकी परवरिश करी और वो बच्चा धीरे धीरे बड़ा होने लगा, थोड़ी समझ आ गई, दुनिया को देखने लगा, समझने लगा। माँ बाप ने उसे समझाया सिखाया कि माँ ने समझाया कि बेटा ये पापा, पापा को बोलो हेलो, पापा को बोलो राम राम, तो वो समझ गया कि वो उसके पापा हैं। धीरे धीरे उसे समझ आने लगी और वो बड़ा होने लगा, पैरों पे चलना शुरू कर दिया, स्कूल जाने लगा। अब उसके माँ बाप कोई भी आ, काम करते हों, बड़ाई का काम करते हों, मैंने जैसे कहा प्लम्बर का काम करते हों या, या खेती करते हों या एक्स वाई जेड कोई भी काम करते हों, उसके माँ बाप ने उसको अपने हिसाब से पढ़ाना लिखाना शुरू कर दिया और स्कूल जाना भेजना शुरू कर दिया और वो स्कूल जाने लगा। इस दौरान जब शाम को मौका मिलता था या कभी भी मौका मिला तो माँ बाप टीवी लगा के बैठ जाते थे। गांव में टीवी अब तो मोस्टली होने लगे हैं, तो टीवी देखने लगे बच्चों को। वो बच्चे ही बैठ गया, वो बच्चा बैठ गया और देखने लगा कि टीवी पे गाने चल रहे हैं, फिल्म चल रही है। अरे बाय गॉड, अरे देखो यार, हैं सलमान खान ने मतलब बीस गुंडों को मार दिया, क्या डायलॉग बोला अमिताभ बच्चन साहब ने, अरे बाप रे बाप, अरे यार क्या मतलब कितनी ऊंची बिल्डिंग से छलांग मार दी। और वो कहीं ना कहीं अपने आप को उस टीवी में देखने लगा।
उस पर्दे में देखने लगा। वो फिल्म देखने अगर कभी माँ बाप के साथ गया हो या दोस्तों के साथ गया हो, और जब उसने देखा कि हीरो मतलब बड़े बड़े कारनामे कर रहा है और और गाने गा रहा है, लड़कियाँ आसपास घूम रही हैं उसके, तो उसने सपने देखने शुरू कर दिए कि क्या बात है, जब ये कर सकता है तो काश मैं काश मैं भी ऐसे छलांग मारूं ऊपर से, और यहाँ तो कोई लड़की मेरे को देखती नहीं है, लेकिन वहाँ देखो अगर मैं मुंबई पहुँच गया और मैं हीरो बन गया तो कितना, और पैसा कितना है यार, है? हाँ लाखों का, अरे यार ये क्या मतलब इतना पैसा, घर देखो यार, घर में पूल भी है, हाँ क्या ज़िंदगी जीते हैं लोग। गांव में क्या है, शहर में क्या है, छोटे से शहर में, मतलब मुझे तो वो बनना है। तो उसने सपने देखने शुरू कर दिए कि मैं एक्टर बनूंगा, मैं हीरो बनूंगा। उसको कुछ लेना देना नहीं है एक्टिंग से, उसको कुछ नहीं पता एक्टिंग का, उसको कभी उसने अपने अंदर जाना भी नहीं, झांका भी नहीं कि वो किस काम में निपुण है। जाता था वो खेती करने, अपने पिता के साथ जाता था वो खेती करने, तो खेती में जैसे पिता समझाते थे वैसे वो काम भी करता था। सेम कोई किसी के पिताजी अगर इलेक्ट्रिशियन थे तो घर में देखा देखी उसको वो काम भी आने लगा। पिता ने कहा कि भाई अरे यार पंखा ठीक कर दे यार, सुनना अब मैं ही करूँगा सारे काम, हैं बाहर के काम में करूँ, घर के काम में, ये पंखा तो लगा सकता है, उतार जरा मैं बताता हूँ, हाँ वहाँ से उतार, वो दो वो दो जो पेच है ना वो वो खोल, हाँ ये उतार, पंखड़ियाँ थोड़ी अलग कर, तो वो वो भी काम करने लगा क्योंकि उसने वो घर में काम देखा। सेम किसी के माँ बाप सरकारी नौकरियों में थे तो बचपन से भी बोलने लगे अरे यार पढ़ा करो, रेलवे में जॉब करना तुम्हें और आईएएस बनना है, पता नहीं क्या क्या बनना है, हैं? ये बनो वो बनो। तो उन्होंने अपने हिसाब से उस बच्चे को ढालना शुरू कर दिया और किसी हद तक वो ठीक भी है क्योंकि जो माँ बाप ने समझा उसके हिसाब से उन्होंने उसको बताना शुरू कर दिया। अब ये बच्चा अच्छी खासी खेतीबाड़ी करता है, ये बच्चा अच्छा खासा इलेक्ट्रिशियन का काम करता है और उसका हाथ अच्छा भी है, लेकिन उसके सपने क्या हैं? उसके सपने हैं कि भैया मुंबई जाकर या फिल्मों में काम करना है, मतलब मुंबई जाना है, फिल्मों में काम करना है, टीवी में काम करना है। सपना देखना शुरू कर दिया। सपने का वास्तविकता से कोई लेना देना नहीं है उसके कि घर के हालात कैसे हैं, क्या चल रहा है घर में। अपने आप को नहीं देखा उसने, अपने आप को नहीं जाना उसने कि क्या उसमें वो काबिलियत है। वो सपना देख के एक दिन लड़ झगड़ कर या एक दिन माँ बाप को समझा कर, और इस बीच इस बीच पता क्या होता है, इस बीच में वो छोटी मोटी एक्टिंग करना भी शुरू कर देता है। मतलब घर में देखता है कि वो गाना चला तो मैं भी, अरे वो भी डांस कर रहा है उसके साथ ही ना, और जैसे वो एक्टर डायलॉग बोल रहा है, कुत्ते मैं तेरा खून पी जाऊंगा, तो वो भी बोल के डायलॉग देख रहा है कि मैं बोल सकता हूँ नहीं, और बोला किसी ने ताली मार दी, अरे वाह क्या कर रहा था यार, तो कमाल है, बहुत अच्छा कर रहा तू, क्या बात है, बहुत बढ़िया तूने किया यार, अच्छा क्या बात कर रहा है, हुँ? मैं कल और बढ़िया करूंगा। तो उसके सपनों को हवा दे दी उसके आसपास के लोगों ने। और अक्सर लोग तारीफ कर ही देते हैं, अगर कुछ आप अलग करने की कोशिश करते हैं तो माँ बाप भी ताली मार देते हैं कि चलो बच्चा खुश है, और आस पड़ोस के लोग भी कर देते हैं कि भाई बहुत बढ़िया, क्योंकि उनके हिसाब से भी वो चीज़ बहुत बढ़िया है, क्योंकि उन्होंने नहीं किया, कभी की है ना, वो वो काम उन्होंने कभी किया नहीं है, और अगर वो कोई दूसरा कर रहा है तो उनको लगता है कि बहुत बढ़िया है, ये तो बहुत अच्छा है। अब ये भाई साहब ये समझ बैठे कि गांव के दोस्त या शहर के जो आसपास के लोग हैं वो कह रहे हैं कि मैं तो कमा लूँ, मतलब एकदम भौकाल हूँ मैं तो, मतलब मुंबई मेरा वेट कर रही है, अगर मैं मुंबई नहीं पहुंचा तो इतने बड़े स्टार का मतलब नुकसान हो जाएगा पूरी इंडस्ट्री को। तो भाई साहब ये लड़ झगड़ कर या माँ बाप को समझा कर, माँ मेरे में वो काबिलियत है मैं करके दिखा दूंगा, और आपको पता नहीं है कि ये मैं क्या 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 काम करवा रहे हो यार, खेती बाड़ी मेरे बस का नहीं है, खेत में जाना, ये पूरे पूरे दिन काम करना, और ये क्या पापा हमेशा पंखा खोलो, ये टीवी खोलो, हैं ये वो वो बॉक्स खोल दो, हैं उसमें स्विच लगा दो, ये सब मेरे बस का नहीं है। मैं आपको पता नहीं मैं मैंने क्या सोचा हुआ है, मैंने मैंने सोचा है मतलब मुंबई जाऊंगा और और कर दूंगा मैं। अरे मैं, तुम्हें पता है वो बाजू वाले जो गांव का जो उनके मुखिया का लौंडा था, ऐसे ही गया था और जाती, आपको पता है जाते जाती मैंने देखा उसको परसों परसों वो टी, वो टीवी में कोई सीरियल आ रहा था, पीछे खड़ा हुआ था वो और ऐसे डांस कर रहा था, तो वो वो पहुंच गया, वो वो वहां पहुंच गया ना वो तो, है मुझे मना कर रहे हो आप, उससे अच्छा डांस करता हूं मैं, उससे अच्छी एक्टिंग करता हूं मैं, मुझे मना कर रहे हैं आप। तो भाई पता नहीं कैसे तैसे करके वो मुंबई की ट्रेन में बैठ गया, मुंबई पहुंचा। अब आ गए आप उस नगरी में जिसे कहते हैं सपनों की नगरी, क्योंकि बड़े लोग यहाँ सपने लेके आते हैं, एक से एकदम भौकाल सपने लोग लेके आते हैं, लेकिन कितनों के सपने पूरे होते हैं अब वो उस पर बाद में बात करेंगे। पहले ये कि वो बंदा, अब जो लड़का था वो जिसमें वो काबिलियत थी एक खेती बाड़ी करने की या इलेक्ट्रिशियन बनने की या पढ़ाई करने की या एक्स वाई जेड दूसरे काम करने की, लेकिन उन कामों को छोड़कर वो पहुंच गया उस काम के लिए जिस काम के बारे में उसको घंटा नहीं पता।
लेकिन बस सपना देख लिया, सपना देख लिया कि भाई मेरा तो मुंबई वेट कर रहा है, मैं कहाँ पड़ा हूँ देखो, हाँ, मुंबई वेट कर रहा है मेरा, तो मुंबई पहुँच गया। अब शुरुआत होती है भाई, अगर कोई जान पहचान का है, कोई चचा ताऊ का लौंडा या चाचा के भाभी की बेटी का बच्चा कोई है वहाँ पे, तो उसके यहाँ चला जाएगा कि वो गांव से आए हैं, प्रणाम, नहीं नहीं वो ब-, बस आ गया, वो पापा ने कहा था कि मुंबई जाके कुछ करा, भाई घर में तो गांव में तो बहुत दिक्कत हो रही है ना, तो सोचा था यहाँ कुछ करूँगा, ऑडिशन वॉडिशन दूंगा मैं, एक्टिंग आपको भेजा था ना मैंने वीडियो, देखा था ना आपने कितना अच्छा किया था मैंने, आपने भी तो कहा था बहुत बढ़िया, तो बस वो मुंबई आ गया मैं। तो अब गांव की रिश्तेदारी है या दोस्त है जो भी है, तो वो कहेगा ठीक है भाई, अ, देखो कुछ करो। अब जी इन्होंने अपने मुंबई में किसी के यहाँ ठिकाना बना लिया, और अगर किसी का ठिकाना नहीं है तो वो वाया वाया कहीं ना कहीं जाके कहीं ना कहीं अपना रास्ता ढूंढने की कोशिश करते हैं कि मुंबई में टिकने की जगह मिल जाए। चलो मिल गई, अभी कुछ हुआ नहीं है, अभी तो मुंबई आपको ये दिखा रहा है कि मुंबई में आओ तो रहोगे कहाँ। चलो हो गया। अब आपने अपने आप को जाना कि भाई करें क्या, क्या करें, कहाँ जाएं। तो मेरे जैसे कुछ महानुभाव हैं जो अक्सर बताते हैं कि ऑडिशन यहाँ होते हैं, वहाँ होते हैं, यहाँ चले जाओ, वहाँ चले आओ, इधर चले आओ, उधर चले आओ। तो ये यूट्यूब पे देखा होगा कहीं, है ना, और बोलते भी हैं सर आपको देख के तो हम आए हैं। अबे भाई आते हो देख के, लेकिन मैं जो कहता हूँ वो समझते हो क्या? एनीवे, तो भाई वो वीडियो देखकर जो भी जानकारी मिली, अभी ऑडिशन देने पहुंच गए, कुछ नॉलेज नहीं है। आपका पहनावा आप समझ सकते हैं अगर आप गांव में रहते हैं या आप छोटे शहर में रहते हैं, और अगर आप टीवी देखते हैं, फिल्म देखते हैं, तो वो पहनावा अलग होता है, क्योंकि बहुत ही सजा के और you know निखार कर, अ, टीवी और फिल्मों में दिखाया जाता है, तो उस तरह के कपड़े, उस तरह का। लेकिन आप उस तरह के नहीं होते हैं, क्योंकि आप अपने शहर में पले हैं, आप अपने गांव में पले हैं, आप अपने कस्बे में पले हैं, वहाँ के आपके कपड़े, आपके, आपके तौर तरीके होते हैं। और आप पहुँच गए ऑडिशन देने। सर वो ऑडिशन देने आया हूँ, सर फ्रेशर हूँ, ऑडिशन होगा, अ, मैं, मैं सर बताओ क्या करना है। तो दो बार तो ऑडिशन जो दे रहा होगा, कास्टिंग जो ऑडिशन ले रहा होगा, कास्टिंग डायरेक्टर दो बार देखेगा आपको, अच्छा तो ये ले बढ़िया, ये स्क्रिप्ट ले, ये सर छोटी नहीं है क्या, चार लाइन की दे दो, क्योंकि आपको तो पता ही नहीं है ना कि स्क्रिप्ट क्या होती है, उसके मूड क्या होते हैं, उसमें भाव क्या है, कुछ नहीं है। आप पहुंच गए, चलो ठीक है। फिर याद आया आपको, अरे यार वो डायलॉग तो बोलते थे ना, इतना तो देख ही लिया था यूट्यूब पे भी और दस जगह कि डायलॉग बोले जाते हैं, तो वो लाइन याद करी और बोल दी, और वहाँ से हो गया सॉरी। फट से सपने टूट के यहाँ एकदम ज़मीन पे आके गिरे कि अरे, क्योंकि आपको तो लगता था जाते काम बन जाएगा, क्योंकि आपके गांव में, आपके शहर में, आपके कस्बे में तो लोगों ने बहुत तारीफ़ की थी। चलो कोई बात नहीं, फिर ऑडिशन देने का सिलसिला शुरू हुआ। एक, दो, तीन, दस, पचास, सौ, काम नहीं मिलता है। अब काम नहीं मिलता और जिसके यहाँ रुके हुए हैं वो भी कह रहे हैं हाँ भाई रोज़ जाता है तू, है सुबह निकलता है शाम तक आता लौट लाट के, मतलब क्या है। देख भाई तेरे पापा से बात की थी मैंने, मतलब यार सुन, ये मुंबई है भाई, और मुंबई में मतलब रहना बड़ा मुश्किल होता है। अब उसने अपने हिसाब से आपको ये जता दिया कि बेटा यहाँ से निकलो। तब तक आपने कुछ दोस्त बना लिए, ऑफ कोर्स बन ही जाएंगे। तो आप दोस्त के यहाँ पर यार वो मेरा चाचा जो कह रहा है ना, वो कह रहा है कि यार मतलब वो कह रहा है कि यहाँ से निकलो, तो यार वो मैं तेरे यहाँ रह जाऊँ? हाँ हाँ तू आ जा ना यार, चार लौंडे हैं, चार पांच लड़के हैं हम, तू भी आ जा। तो पाँच पाँच सौ पड़ेगा, आठ आठ सौ पड़ेगा। अगर हम लोग नायगांव रहते हैं, नायगांव क्या वसई रहते हैं, तो वहाँ तो दो हज़ार का रूम है, तो सब मिल बांट के ले लेंगे भाई, कर लेंगे। अब आप पहुँच गए वसई, काम होता है आपका अंधेरी में और जुहू और you know Malad side पे ऑफिसेज हैं, लेकिन आप रह रहे हैं वसई और आपको फिर वहाँ से ट्रैवल करना है। सुबह जब आप तैयार होते हो, जब कपड़े पहनते हो, तो आपको ये उम्मीद होती है कि आज काम बन जाएगा। लेकिन जब ट्रेन के थपेड़े लगते हैं, लोकल ट्रेन में जब धक्के खाते हो और जब पहुंचते हो तो आधी हिम्मत तो टूट चुकी होती है। उसके बाद ऑडिशन जब देने पहुंचते हो तब तक आपके हालात वैसे नहीं होते हैं, और जब हालात आप थोड़े ठीक ठाक करके जब ऑडिशन देते हो तो सुई पटक सन्नाटा, सुई पटक सन्नाटा। क्यों? क्योंकि आपने तो सिर्फ सपना देखा था ना, और वो भी किसका? हीरो बनने का। मैं तो हीरो बनूंगा, एक्टर तो बहुत दूर की बात है। आप ज़मीन पे आगे गिरते हैं क्योंकि आप और कल और अचानक तभी कोई कास्टिंग डायरेक्टर आपको बोल भी देता है, अरे सुनो, एक पीछे खड़े होके एक एक डायलॉग बोलना है कि हाँ हाँ यही था, सिर्फ इतना बोलना है, तो बोल लोगे?
सर वो पैसे कितने मिलेंगे? अरे वो मिल जाएंगे सात, छः सात सौ रुपये। छः सात सौ रुपये। आपके पास कोई चारा नहीं है। आप कहोगे ठीक है सर कर लेते हैं। हीरो बनने आए थे, कर क्या रहे हो? और उसमें भी आपने पांच रिटेक दिए। हाँ हाँ यही है सर, सर क्या सर मैं ऐसे उंगली कर लूँ सर, ऐसे करके, हाँ यही है वो। अबे ऐसे मत कर यार, उसको ना देख के बोल, और उसको देख के ऐसे डाले बोलना है, उंगली करके। अच्छा ठीक है सर, हाँ यही है वो। अबे ऐसे नहीं बोल यार बेटा, ज़रा मूड से, हाँ यही है वो। क्योंकि आपको पता ही नहीं है ना कि आपको बोलना कैसे है, आपको एक्टिंग के बारे में कुछ नहीं पता। ये हालात होते हैं उन बच्चों के जो तैयारी के साथ नहीं आते हैं। कितने बच्चे मुझे मिलते हैं पता है, अनगिनत बच्चे मिलते हैं, सपने टूट चुके होते हैं और फाइनली कहते हैं इंडस्ट्री बड़ी ख़राब है सर, एक साल से घूम रहा हूँ सर, कोई काम नहीं मिल रहा। अबे काम क्यों मिलेगा, तुमने क्या किया? तुमने सिर्फ सपना देखा और सपना देखकर मुंबई पहुंच गए आप। कभी अगर आप इलेक्ट्रिशियन का काम करते हैं, अगर आपके माता पिता या पिता आपके कोई काम करते होंगे, कुछ भी काम करते होंगे, तो उन्होंने सीखा होगा ना वो काम, उसने, उन्होंने उसकी जानकारी ली होगी, उसके बाद वो काम किया होगा। आप खेती करते होंगे तो माँ बाप बोलते होंगे ना बेटा ऐसे कर, अरे ऐसे नहीं चलाते यार, हल हल ऐसे चलता है, अबे ट्रैक्टर उल्टा, ट्रैक्टर में पहला गियर ऐसे डलता है, पहले बेटा बीज ऐसे डालते हैं, अच्छा ऐसा नहीं, वो एक एक अलग क्यारी में अलग अलग डाल, you know, समझाया जाता है। लेकिन आपको क्या लगता था टीवी में देख के, ये तो बड़ा आसान है, हैं कर लेंगे हम तो। दो लोगों ने तालियां मार दी, आप पहुंच गए। आपने उसकी कोई तैयारी नहीं की। मेरी क्लास में भी बच्चे जब आते हैं, जो वर्कशॉप के लिए, थिएटर के लिए आते हैं या एक्टिंग के लिए आते हैं, तो मैं देख के कई बार बहुत ही, आ, बहुत ही मुझे दुख होता है, क्योंकि कुछ नहीं पता उन्हें। उनको क्या लगता है कि एक एक्टिंग वर्कशॉप करेंगे तो सर हमें काम मिल जाएगा। अब एक भाई साहब महानुभाव आए थे मेरी क्लास में, तो सर मैं जो ये क्लास कर रहा हूँ, ये एक्टिंग जो थिएटर क्लास कर रहा हूँ, तो उसके बाद ये गारंटी है ना कि मुझे काम मिल जाएगा? ये तो सोच है। तो भाई ये वो काम है, एक्टिंग वो विधा है जो अन, जो जिसको समझना बड़ा मुश्किल है। आप डे बाय डे सीखते हैं, समझते हैं, और और मैं आज तक नहीं समझ पाया हूँ। मैं अपने आप को आज भी निखारने की कोशिश कर रहा हूँ। और आप अपने शहर से, अपने कस्बे से, अपने गांव से उठकर आते हैं और आपको लगता है कि आपको बड़े हाथों हाथ कोई ले लेगा। मुश्किल है। सपना देखना और सपनों को देखकर मुंबई पहुंचना, और वो भी बड़े लेवल पे देखना अपने आप को कि यार मतलब क्या आसान है कि लाखों करोड़ों कमाना, बहुत मेहनत है उसके लिए।
मैं मैं सिर्फ इतना चाहूँगा कि मैं आ, मतलब मेरा सिर्फ कहना इतना ही है कि आप अभी जो ये कोरोना वायरस है, आज क्यों आप अपने गांव में लौट कर गए हैं बताइए। कुछ लोगों को तो मैंने कहते हुए सुना, अब नहीं लौट के आएंगे सर, वहीं रहेंगे, अपना गांव भला, कुछ भी करेंगे बढ़िया रहेंगे वहाँ पे। रीज़न, क्योंकि बड़े शहरों में सरवाइव करना या बड़े शहरों में अपने आप को बड़े शहरों के हिसाब से ढालना बड़ा मुश्किल होता है। आएँ, बिल्कुल आएँ, आपका स्वागत है, आपका, आप ये देश आपका है, आप किसी भी देश के किसी भी कोने में जा सकते हैं, लेकिन तैयारी के साथ जाइए, मुंह उठाकर मत चले आइए, बड़ी दिक्कतें होंगी। और, और मैं जैसे हमेशा कहता हूँ, बहुत से लोग हैं जो आपको सिर्फ और सिर्फ नोचने के लिए बैठे हैं कि भैया आए और उसको सब्ज बाग दिखाएं, because सपनों को तो लेकर आप आ ही रहे हैं, आपके सपनों को थोड़ी हवा देनी है उन्होंने, उनका काम भी हो गया, और आप <laughs> आपके सपने ना तब पूरे हुए थे जब वहाँ से चले थे, जब मुंबई पहुँचे तब भी नहीं हुए थे और आगे भी नहीं होंगे, क्योंकि ये दुकानें, इस तरह के लोग आपके सपनों को और हवा देंगे और बात वहीं की वहीं रहेगी, जीरो बटा सन्नाटा। तो जो भी काम करें तैयारी के साथ करें, बिना तैयारी के कुछ नहीं होता। और प्लीज़ मैं सम, मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि कि हर इंसान को अपने बारे में पता होता है कि मेरे में ये क्वालिटी है या नहीं है। एक अच्छा खासा बच्चा जो जिसके माँ बाप खेती बाड़ी करते थे और जिस, क्या किसान की कोई वैल्यू नहीं होती आज की डेट में बताइए? क्या किसान का सम्मान नहीं है? बिल्कुल सम्मान है। हमसे ज़्यादा कहीं सम्मान उन किसानों का है जिनकी वजह से हमें दो दो वक्त का खाना मिलता है। तो अगर एक किसान का बेटा अगर किसान खेती कर लेगा तो क्या बुरा है? और वो उसमें निपुण भी है, वो वो काम छोड़कर वो सपनों की दुनिया की तरफ भागता है। ऐसा मत करो यार। जिस काम में आपकी निपुणता है, जिस काम में आपको आपका हाथ साफ है, जिस काम को आप अच्छी तरीके से भली भांति करना जानते हैं, आप उस काम को करिए। आप आप बस, बस टीवी देखकर या किसी को देखकर या किसी हीरो को देखकर ये मत समझ लीजिए कि मैं भी वो बन जाऊंगा, मैं भी मैं भी इस मुकाम तक पहुंच जाऊंगा। बड़ा मुश्किल है। तैयारी करिए, तैयारी करें, ऐसा नहीं है। और अगर वो आप में गुण है, अगर आप में काबिलियत है, उस लेवल तक है, तो भाई आपको ये दुनिया सर आंखों पर लेगी। इंडस्ट्री आपकी है, हम सबकी है। टैलेंट को नमस्कार है, बाकी सब चीज़ें बेकार हैं। तो I hope मेरी बातों को आप समझे होंगे। तो सपने देखो, लेकिन सपने वो देखो जो आप पूरे कर सको। कई बच्चे बोलते हैं, सर वो मैं बहुत गरीब हूँ, मेरे माँ बाप बहुत गरीब हैं। अभी एक कोई लड़की आज ही इंस्टाग्राम पे मुझे मैसेज कर रही थी, सर मैं बहुत गरीब हूँ और मेरे माँ बाप मेरा सपोर्ट नहीं करते, मुझे एक्टर बनना है। क्या है ये?
क्या है ये? इस तरह की सोच लेके मत आइए मुंबई में। फोकस्ड, पहले अपने आप को फोकस कर लो ना किसी भी काम के प्रति, अपने आप को झोंक दो, ऊपर वाला भी आपके साथ होगा। तो बस किसी के कहने पर या किसी की वाहवाही पर या एनी किसी को देखकर मुंबई की तरफ ना आए, अपने शहरों में रहें। अगर एक्चुअल में आप में वो काबिलियत है और आप, अच्छा आप ये बोलते हैं आप लोग कि हमें कैसे मालूम पड़ेगा कि हमें काबिलियत है या नहीं। कैसी बातें करते हो यार, आपको आपके बारे में नहीं मालूम? कैसी बातें करते हो यार, सच बताओ। अपने आप को देखो, आप जो एक्टिंग करते हो अपने शहर में हो या अपने कस्बे में हो, आजकल मोबाइल है, मोबाइल पे अपना कोई कोई भी ऑडिशन देखो और देखो बाकी जो टीवी में काम कर रहे हैं या फिल्मों में काम करते हैं, क्या वैसे ही वो आप वैसे कर रहे हैं काम, या आपके वैसा पहनावा है, या आपकी वैसी पर्सनैलिटी है, या आपकी वैसी शख्सियत दिखती है? फट से मालूम पड़ेगा आपको। कपड़े पहनने का शऊर नहीं होता, आवाज़ सही नहीं है, शाह सा का प्रॉब्लम है, राव उड़ा का प्रॉब्लम है, हिंदी साफ नहीं है, मुंबई पहुंच गए, सर एक्टर बनना है। सर शाम को सोचा था कि आपसे शाम से शाम को बात करेंगे कि हम एक्टर बनेंगे। अरे यार, अपने शहर में रह के क्या अपनी हिंदी साफ नहीं कर सकते आप? आपको बोलना आता है, शाह और शाह में फ़र्क आपको मालूम है, लेकिन क्या है, आप अभ्यास नहीं करते। आप अभ्यास करोगे तो आपकी हिंदी साफ होगी। किसी टीचर को पकड़ लो अपने शहर में, पहले हिंदी तो साफ कर लो मुंबई आने से पहले। हिंदी भी साफ नहीं और आप सपना देखते हो बहुत बड़ा। तो ऐसा मत करो मेरे भाइयों। और ये वक्त ऐसी है कि जितना हो सके अपने आप को अपने घरों में कैद रखो और हिंदी साफ कर लो यार। चलो सपना देख भी रहे हो मुंबई आने का या एक्टर बनने का, तो हिंदी साफ कर लो, चलो हिंदी पे कमांड कर लो, ठीक है।